सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स एम आई और वन प्लस की तरफ से। Mi 10i ये आपको मिल जाएगा दोस्तों चौबीस हज़ार का, दूसरी तरफ है वन प्लस का नॉर्ड, ये आपको मिल जाएगा अट्ठाईस हज़ार का। तो दोनों में चार हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इनके अंदर क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं टेन आई के साथ आपको क्या-क्या दिया गया है चौबीस हज़ार में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी फास्ट दिया गया है टेन आई के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है टेन आई के साथ चौबीस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है, चार्जर भी अच्छा है। चलिए देखते हैं फिर भी दोस्तों, अगर आप चार हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं तो Oneplus Nord के साथ क्या-क्या दिया गया है अट्ठाईस हज़ार में और दोनों में कितना फ़र्क है इन दोनों के अंदर। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं नॉर्ड को, सबसे पहले आपको रखा हुआ मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं एक मिनी बॉक्स मिल जाता है जिसमें अंदर की तरफ आपको दिए गए हैं कुछ स्टिकर्स, एक कवर दिया गया है काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का। इसके बाद मिल जाता है एक मिनी बॉक्स छोटा सा जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ कुछ और स्टिकर्स और यूज़र मैनुअल दिए गए हैं। इसके बाद दी गई है ये रेड कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं और ज़्यादा बेटर क्वालिटी की केबल आपको दी गई है Oneplus Nord के साथ। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की केबल है ये, ये भी एक टाइप सी केबल है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक तीस वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर इसके साथ भी आपको काफ़ी ज़्यादा फास्ट दिया गया है टेन आई की तरह। बाकी दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स अच्छे ही दिए गए हैं, ज़्यादा बेटर क्वालिटी के हैं Oneplus Nord के साथ, क्योंकि इसकी कीमत भी चार हज़ार ज़्यादा है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह सही हैं। इन दोनों के कंपैरिजन में तो सही हैं, लेकिन दोस्तों मार्केट में अगर देखा जाए तो पंद्रह हज़ार के बजट में आपको आजकल पैंसठ वॉट के चार्जर भी देखने को मिल जाते हैं। इनके साथ तो तीस वॉट के ही दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन दिया गया है ग्लास डिज़ाइन, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो दोनों ही के अंदर आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाती है। क्वालिटी वाइज तो दोनों अच्छे हैं। बाकी दोस्तों लुक वाइज आप देख सकते हैं टेन आई के अंदर आपको डबल कलर का शेड दिया गया है, बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। दूसरी तरफ आपको Oneplus Nord का कलर भी बहुत ही ज़्यादा बेस्ट मिल जाता है। लुक वाइज ये मोबाइल और भी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है टेन आई से।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो टेन आई में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 108 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको टेन आई के अंदर बहुत ही बढ़िया मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Oneplus Nord के अंदर आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा 5, चौथा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट में इसमें आपको दो कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 32 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Oneplus Nord के अंदर भी बहुत बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को लेकर वैसे ये दोनों ही बहुत बढ़िया हैं, लेकिन और भी ज़्यादा अच्छा है टेन आई, कीमत भी चार हज़ार कम है और इसके अंदर आपको थोड़ा और बेटर ही कैमरा दिया गया है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों नॉर्ड का डिज़ाइन ही ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो टेन आई के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.67 इंचेस का, साढ़े छः इंच से थोड़ी सी और ज़्यादा ही डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको। नॉर्ड के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ मिल जाता है 6.4 इंचेस का, साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले दी गई है इसके अंदर आपको। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है नॉर्ड, एक हाथ से चलाने में आपको कम दिक्कत देखने को मिलती है टेन आई के कंपेरिजन में। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो इन दोनों के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। लेकिन दोस्तों इन दोनों के कंपैरिजन में यूज़र इंटरफेस आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है नॉर्ड के अंदर ही। अंदर से चलाने में ये मोबाइल और ज़्यादा बढ़िया लगता है एम आई टेन आई से। टेन आई के अंदर आपको ये खूबी ज़्यादा बढ़िया दी गई है, डिस्प्ले के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, नॉर्ड के अंदर आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का दिया गया है। तो दोस्तों यूज़ करने में वैसे दोनों ही काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगते हैं, लेकिन टेन आई और भी ज़्यादा स्मूथ लगता है Oneplus Nord से। अब दोनों के डिस्प्ले में आपको करीब से दिखा देता हूँ। डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कोई भी कॉम्पिटिशन नहीं है। टेन आई के अंदर आपको I P S display दी गई है, पंच होल कैमरे वाले डिज़ाइन के साथ डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में। बाकी दोस्तों Oneplus Nord के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाती है। इसके अंदर आपको डिस्प्ले में दो कैमरे दिए गए हैं लेफ्ट साइड पर। डिस्प्ले के अगर आप कलर्स देखेंगे तो उसके अंदर बिल्कुल भी कोई कंपटीशन नहीं है। Oneplus Nord की डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो डिस्प्ले का साइज़ और वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट ये खूबी आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है टेन आई के अंदर। लेकिन दोस्तों नॉर्ड के अंदर आपको डिस्प्ले की जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है डिस्प्ले की क्वालिटी वो ज़्यादा बढ़िया दी गई है। तो डिस्प्ले में ज़्यादा बढ़िया है Oneplus Nord ही। टेन आई को आप इस तरफ से देखेंगे लेफ्ट साइड पर तो सिम की ट्रे दी गई है। नॉर्ड में इस तरफ वॉल्यूम के बटन्स मिल जाते हैं। टेन आई के अंदर आप दो सिम कार्ड लगा सकते हैं, साथ में मेमोरी कार्ड नहीं लगा सकते, तीन चीज़ें एक साथ। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो नॉर्ड में इस तरफ आपको सिम की ट्रे दी गई है, इसके अंदर भी आप दो सिम कार्ड ही लगा सकते हैं। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में पावर के buttons, fingerprint scanner ten I में साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर, नॉर्ड के अंदर आपको डिस्प्ले के अंदर दिया गया है। ऊपर की साइड से देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है। टेन आई के अंदर आपको I R blaster भी दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है।
टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। दोस्तों Mi 10i के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिलता है, लेकिन Oneplus Nord के अंदर आपको एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड इलेवन। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो टेन आई के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार आठ सौ बीस एम एच की, नॉर्ड के अंदर आपको बैटरी दी गई है चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही हैं। और दोस्तों इन दोनों के अंदर आपको दी गई है चौबीस हज़ार और अट्ठाईस हज़ार में आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज दोनों के अंदर आपको एक जैसी मिल जाती है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो टेन आई के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon seven fifty G processor, Nord के अंदर आपको मिल जाता है Snapdragon seven sixty five G processor. अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस को लेकर ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ही ज़्यादा बढ़िया हैं, आपको दिक्कत नहीं होगी प्रोसेसर को लेकर परफॉर्मेंस में। बाकी दोस्तों थोड़ा सा और ज़्यादा बेटर है Oneplus Nord. और दोस्तों दोनों के अंदर आपको ये खूबी बहुत बढ़िया मिल जाती है, ये दोनों ही स्मार्टफोन्स फाइव जी हैं, फाइव जी का सपोर्ट दोनों के अंदर आपको दिया गया है। इस चीज़ में दोनों बहुत बढ़िया हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमियाँ आपको मिलती हैं दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको एम आई पे ज़्यादा भरोसा है या फिर वन प्लस पे, और इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो वैसे रिफ्रेश रेट ज़्यादा है टेन आई के अंदर, लेकिन दोस्तों क्वालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप नॉर्ड खरीदिएगा अच्छी डिस्प्ले के लिए। कलर्स ब्राइटनेस इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है वैसे इसके अंदर आपको, कम है टेन आई से, लेकिन फिर भी ये मोबाइल काफ़ी बढ़िया है डिस्प्ले को लेकर। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप Oneplus Nord खरीदिएगा। लुक वाइज वैसे इसका डिज़ाइन बहुत अच्छा लग रहा है, काफ़ी कॉम्पैक्ट मोबाइल है ये टेन आई के कंपैरिजन में। एक हाथ से चलाने में आपको दिक्कत कम होगी। बाकी दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए तो भी आप नॉर्ड खरीदिएगा, इसके अंदर आपको प्रोसेसर और ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसी के साथ अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो बैटरी के अंदर दोनों नॉर्मल हैं, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप चार हज़ार सस्ता टेन आई खरीदिएगा, इसकी कीमत भी चार हज़ार कम है। इसके अंदर आपको कैमरा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और ज़्यादा बेटर ही है। तो दोस्तों देखा जाए तो टेन आई के अंदर आपको एक खूबी अच्छी मिल जाती है जो कि है इसका कैमरा, बाकी सारी खूबियाँ Oneplus Nord के अंदर अच्छी दी गई हैं। पहले इसका डिज़ाइन बढ़िया है, दूसरा इसके अंदर आपको डिस्प्ले और ज़्यादा अच्छी दी गई है, तीसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया दिया गया है, चौथा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा प्रीमियम है Oneplus Nord ही, यूज़ करने में ये ज़्यादा बढ़िया लगता है, इन हैंड फील भी इसकी ज़्यादा बढ़िया है। मुझे पर्सनली इन दोनों मोबाइल्स में Oneplus Nord ही ज़्यादा पसंद आया और मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, अगर आपको इन दोनों में से कोई सा लेना है चौबीस हज़ार अट्ठाईस हज़ार में तो आप Oneplus Nord खरीदिएगा, यही ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए। ये क्वालिटी वाइज ज़्यादा अच्छा लग रहा है, मुझे भी यही पसंद आया। आप बताइएगा फिर भी कमेंट करके आपको कौन सा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।